Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं World Happiness Report 2023 के बारे में, जो हाल ही में प्रकाशित हुई है। हाल ही में World Happiness Report 2023 जारी की गई है, जिसमें दुनिया के देशों को विभिन्न मानकों के आधार पर रैंकिंग दी गई है। Finland एक बार फिर से दुनिया के सबसे खुशहाल देश के रूप में इसमें उभरा है। संयुक्त राष्ट्र सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क द्वारा प्रकाशित द World Happiness Report 2023 में Finland लगातार छह सालों से टॉप स्थान पर आ रहा है। 20 मार्च को मनाए गए इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस पर यह रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें वैश्विक खुशहाली के मानक के आधार पर सर्वेक्षण डेटा को रैंक किया गया है। अब हम बात करेंगे इस रिपोर्ट के बारे में विस्तार से। वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंक में Finland लगातार छठे वर्ष शीर्ष पर रहा है, जबकि अफगानिस्तान सबसे निचले पायदान पर रहा है। साथ ही लगातार चौथे साल भी यूके हैप्पीनेस स्कोर में नीचे फिसल गया है। लिथुआनिया और चेक गणराज्य फ्रांस से आगे हैं, लेकिन जर्मनी, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड सभी नॉर्डिक देशों से पीछे हैं। अफगानिस्तान को लगातार दूसरे वर्ष दुनिया के सबसे दुखी देश के रूप में सूचीबद्ध किया गया है, जो लिस्ट में सबसे नीचे है। इस रिपोर्ट को कई अर्थशास्त्रियों द्वारा संकलित किया गया है, जिसमें लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर रिचर्ड लेयर्ड और कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जेफरी सेंस शामिल हैं। World Happiness Report पहली बार 10 साल पहले 2012 में जारी की गई थी। वर्तमान समय में केवल 2019 और 21 को शामिल किया गया है, यानी कि 2019 से 21 तक के डेटा को इसमें लिया गया है। वर्तमान रिपोर्ट 2019 से 21 तक के डेटा कवरिंग के आधार पर राष्ट्रीय खुशहाली की सामान्य रैंकिंग और मॉडलिंग प्रस्तुत करती है। अब हम बात करेंगे इस रिपोर्ट में भारत की स्थिति के बारे में। World Happiness Report 2023 के तहत तीन साल के औसत 2020 से 22 के आधार पर हैप्पीनेस रैंकिंग में भारत 126वें स्थान पर है और भारत इसका मतलब काफी पिछड़े हुए स्थान पे है, जो कि एक प्रश्न मार्क है कि हम कैसे इतने पिछड़े हुए हो सकते हैं। और ये इस चीज पे भी एक प्रश्न है कि क्या ये रैंकिंग पार्शल तो नहीं है। भारत की यह रैंकिंग 2020 से 22 में जीवन मूल्यांकन पर आधारित है। इसमें भारत का औसत जीवन मूल्यांकन स्कोर 4.036 है। भारत के पड़ोसी देशों की अगर बात करें तो पाकिस्तान 108वें, श्रीलंका 112वें, बांग्लादेश 118वें स्थान पर है, जबकि सब जानते हैं इन तीनों देशों से भारत की स्थिति हर मायने में बेहतर है, फिर भी भारत की रैंकिंग इतनी पीछे कैसे हो सकती है, ये एक प्रश्न है।
नेपाल इन देशों में सबसे अच्छी स्थिति में है और लिस्ट में ये सेवेंटी एट्थ रैंक पे है, चीन सिक्सटी फोर्थ रैंक पे इसमें है। अब हम बात करेंगे संघर्षरत यूक्रेन और रूस की स्थिति के बारे में। यूक्रेन में दान और वैश्विक मदद के चलते उच्च स्कोर रिकॉर्ड स्तर तक दर्ज किया गया है, जबकि रूस की स्थिति में गिरावट आई है, लेकिन यूक्रेन की रैंकिंग में गिरावट दर्ज की गई है। यूक्रेन इस लिस्ट में बानवे स्थान पर है, वहीं रूस इस रैंकिंग में यूक्रेन से अच्छी स्थिति में है, जो कि सेवनटीन्थ रैंक पे इसमें है। अब हम देखेंगे रैंकिंग के मानक क्या थे या क्या होते हैं। World happiness report 2023 में इस बात को शामिल किया गया है कि प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद, सामाजिक समर्थन, स्वस्थ जीवन प्रत्याशा, जीवन विकल्प चुनने की स्वतंत्रता कैसी है, साथ ही इसमें उदारता और भ्रष्टाचार से मुक्ति जैसे पहलुओं को भी शामिल किया गया है। हालांकि इसमें कोविड से सबसे अधिक प्रभावित लोगों में से कुछ, जिनमें बेघर लोग और संस्थागत रूप से शामिल किए गए लोगों को भी शामिल किया गया है, लेकिन ये सभी सर्वेक्षण के सैंपल में शामिल नहीं है। अब हम यहाँ पे अगर देखें तो रैंकिंग में टॉप टेन देशों में Finland पहले नंबर पर है, डेनमार्क दूसरे स्थान पे, आइसलैंड तीसरे, इजराइल चौथे, नीदरलैंड पांचवें स्थान पे है। इसी तरह अगर निचले पायदान की हम बात करें तो सबसे नीचे अफगानिस्तान है, उसके बाद Lebanon, Sierra Leone, Zimbabwe, Democratic Republic Congo, ये सब देश आते हैं। तो यहाँ पर अफगानिस्तान की स्थिति को देख के हम समझ सकते हैं कि वहाँ तालिबान का शासन आया और इस वजह से उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो गई। लेकिन भारत की स्थिति जो इसमें बताई जा रही है उस पर प्रश्न चिन्ह है कि भारत की स्थिति अपने पड़ोसी पाकिस्तान, श्रीलंका से कैसे खराब हो सकती है, जबकि सभी जानते हैं कि पाकिस्तान अभी राजनीतिक संकट से जूझ रहा है और श्रीलंका भी आर्थिक राजनीतिक संकट की मार झेल रहा है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.